Hello friends, welcome back to my channel Pick Up Gardening. दोस्तों, ये जो वाइट वाइट आप स्पॉट देख पा रहे हैं, ये वाइट बग है, बहुत ही dangerous bug है और एक बार अगर ये आपके garden में आ जाए तो वापस नहीं जाता है। आज हम आपके साथ बात करेंगे कि इसे कैसे control किया जा सकता है, ये स्प्रेड कैसे होता है, केमिकल का इस्तेमाल करें या ऑर्गेनिक पे जाएं, सभी कुछ हम इस वीडियो के अंदर आपसे बात करेंगे। pesticide को स्प्रे करने का सही तरीका भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे।
mealy bug के control के लिए हमेशा liquid soap और Neem Oil का सजेशन दिया जाता है, लेकिन इससे mealy bug control नहीं होता है। तो हमें यूज़ करना है हमला 550 with neem oil and liquid soap. लगभग एक लीटर पानी के अंदर 10 से 12 बूंदें हम pesticide की यूज़ करेंगे और साथ ही साथ 10 से 12 बूंदें हम Neem Oil और liquid soap का यूज़ करेंगे। जब ये तीनों चीज़ें मिल जाएगी तो इसका जो कंपोजिशन है एक किलर कंपोजिशन बनेगा और mealy bug के ऊपर इफ़ेक्टिवली control करेगा। इसका जो केमिकल कंपोजिशन है वो हम आपको बताएंगे। याद रहे, 10 से 12 बूंदें तीनों प्रोडक्ट की एक लीटर पानी के अंदर मिक्स करना है और प्लांट के ऊपर, नीचे, आगे, पीछे, सॉइल में और पॉट के चारों तरफ स्प्रे करना है।
ये जो वाइट वाइट स्पॉट आपको नज़र आ रहे हैं ये सब वाइट बग हैं। तो इसके बाद आपको स्प्रे करना है सॉइल के ऊपर। सॉइल पे स्प्रे के साथ साथ आप नीचे ज़मीन पे भी स्प्रे करें, क्योंकि ये उड़ के वहाँ पर भी स्प्रेड हो जाते हैं और फिर जो चींटियाँ हैं इन्हें दूसरे प्लांट के ऊपर ले जाके इम्प्लांट कर देती है। तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से रिवाइज़ कर लें, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, चारों तरफ और सॉइल के अंदर।